तो चलिए स्टूडेंट्स, फिर हम आ चुके हैं GREEN EDUCATION में आप लोग का स्वागत है। तो आज हम कुछ ऑब्जेक्टिव लेके आए हैं। आई होप, आशा करते हैं कि आप लोगों को ये ऑब्जेक्टिव आता ही रहेगा। यह है मानव नेत्र, ये हम पूछ रहे हैं मानव नेत्र से, मानव, मानव नेत्र, ठीक है। ये मानव नेत्र के चैप्टर है, चैप्टर नंबर थ्री है। आज इससे हम कुछ ऑब्जेक्टिव आप लोगों से पूछने वाले हैं, ठीक है। तो आप लोग फटाफट जो है इसको जो है बताना है, ठीक है। मेरे उत्तर देने से पहले जो है आप अपना उत्तर को बताना है, ठीक है। देखिएगा जो आपका कितना सारा ऑब्जेक्टिव सही जा रहा है, ठीक। तो चलिए हम अब शुरू कर रहे हैं। तो देखिए प्रश्न है पहला, मानव नेत्र में, मानव नेत्र में, मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? ए में है उत्तल अवतल लेंस, बी में है उत्तल लेंस, सी में है बाइफोकल लेंस और डी में है बेलनाकार। तो बताइए इसमें कौन सा लेंस मानव नेत्र में किस प्रकार का लेंस पाया जाता है? तो ये कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस। कौन सा लेंस होगा? उत्तल लेंस। ख इसका उत्तर सही हो जाएगा, ठीक है। मानव का जो नेत्र लेंस जो होता है वह उत्तल लेंस होता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ जाते हैं।
बने
लिखल है दो नंबर में, दो नंबर में है किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के किस भाग पर बनता है? किसी वस्तु का प्रतिबिंब नेत्र के किस भाग पर बनता है? तो क में है कॉर्निया, ख में है रेटिना या दृष्टिपटल, या ग में है पुतली और घ में है आइरिस। तो क्या होगा?
रेटिना रेटिना या
बोलो, जोर से बोलो।
रेटिना।
पुतली।
रेटिना। तो इसका उत्तर रेटिना, ये आपका बिल्कुल सही है, इसका रेटिना होगा। क्या होगा? इसका उत्तर आपका रेटिना होगा। जितने भी स्टूडेंट बताया है ये बिल्कुल सही है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आपका प्रश्न है, आपका प्रश्न है कि नेत्र के रेटिना पर किसी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। प्रश्न है आपका, नेत्र के रेटिना पर किसी वस्तु का कैसा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। तो इसका उत्तर क्या होगा? काल्पनिक कोमा सीधा हो तथा छोटा होगा, ख में है काल्पनिक कोमा उल्टा तथा बड़ा होगा, और ग में है वास्तविक उल्टा तथा छोटा होगा, और घ में है वास्तविक उल्टा और बड़ा होगा। तो क्या होगा इसका?
काल्पनिक
सर गौ में क्या
ये तो हो नहीं सकता है, ये हो नहीं सकता है, वास्तविक उल्टा तथा बड़ा हो नहीं होगा।
गौ क्या बोले?
तो हमारे विचार से ये जो है आपका ग उत्तर बिल्कुल सही है, ठीक है, तो ग होगा। आगे बढ़िए, चार नंबर में है सामान्य सामान्य दृष्टि वाले युवा के लिए स्पष्ट दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? कोई भी मानव है उसका जो है मतलब सामान्य दृष्टि दृष्टि की न्यूनतम दूरी कितनी होती है? 25 मीटर क में है, ख में है 2.5 सेंटीमीटर, ग में है 25 सेंटीमीटर और घ में है 2.5 सेंटीमीटर। तो क्या होना चाहिए आप हमको बताइए।
पच्चीस सेंटीमीटर।
इसका उत्तर क्या होना चाहिए बड़े?
पच्चीस सेंटीमीटर।
क्या होना चाहिए?
पच्चीस सेंटीमीटर।
25 सेंटीमीटर।
सेंटीमीटर।
क्या होना चाहिए?
पच्चीस सेंटीमीटर।
पच्चीस सेंटीमीटर।
25 सेंटीमीटर। ये आपका this is your right answer, 25 centimetre. कितना?
पच्चीस
25 सेंटीमीटर। जो भी उत्तर बताया है बिल्कुल सही है। कितना?
पच्चीस सेंटीमीटर।
25 सेंटीमीटर। फिर पांच में आ जाइए, लिखल है कि मानव नेत्र अधिकतम कितनी दूरी तक की वस्तुओं को साफ साफ देख सकता है? क में है 25 सेंटीमीटर, ख में है 2.5 सेंटीमीटर, ग में है 25 सेंटीमीटर और घ में है अनंत। तो क्या होगा?
पच्चीस सेंटीमीटर सर होगा सर।
अनंत।
क्या होगा? बड़े अनंत होगा। क्या होगा?
अनंत।
इसका उत्तर हो जाएगा अनंत। माने सामान्य नेत्र जो है, अब हम कितना दूर तक देखते हैं, हैं आकाश में देख रहे हो ना, जहां तक होता अनंत तक हम देख सकते हैं, ठीक। नजदीक कम से कम 25 सेंटीमीटर तक वो देखते हैं, और दूरी में तो जितना वो दूरी होता है उतना तक हम देखा जा सकता है, ठीक है। चलिए छह प्रश्न पे चलते हैं। एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु होता है, एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु होता है, कितना होता है? कितना होता है बोले? शून्य, क में है शून्य, ख में है अनंत, ग में है 25 सेंटीमीटर और घ में है 250 सेंटीमीटर। तो क्या होगा इसका?
अनंत होगा सर।
इसका भी जो है एक स्वस्थ आंख के लिए दूर बिंदु होता है अनंत। ये बिल्कुल सही बोल दिया, जो भी बोला है ये ख नंबर जो है बिल्कुल सही बोल दिया है, ठीक है। चलिए सात नंबर में, आंख अपने लेंस की फोकस दूरी को बदलकर दूर या निकट की वस्तु को साफ-साफ देख सकता है। आंख के इस गुण को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं बताओ? दूरदृष्टा कहते हैं कि समंजन क्षमता कहते हैं कि निकट दृष्टि दोष कहते हैं कि जरा दृष्टि दोष कहते हैं?
समंजन क्षमता कहते हैं।
क्या कहते हैं?
समंजन क्षमता।
हाँ, ये समंजन क्षमता जो है ये बिल्कुल सही उत्तर है, ठीक है। चलिए आगे का प्रश्न, विभिन्न दूरियों की वस्तुओं के प्रतिबिंब को फोकस करने के लिए आंख के लेंस की फोकस दूरी किसके द्वारा परिवर्तित होती है? क में है पुतली, ख में है रेटिना, ग में है सिलियरी या पक्षमाभी पेशिया, या घ में है आइरिस या परितारिका।
सिलियरी या पश्चिम मासिया सिलियरी या पश्चिम।
क्या होगा? पक्षमाभी पेशिया, बिल्कुल बिल्कुल सही है, सिलियरी या पक्षमाभी पेशिया, ये बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, नौ नंबर में नेत्र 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 लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? नेत्र लेंस की फोकस दूरी कम हो जाने से कौन सा दृष्टि दोष होता है? क में है निकट दृष्टि दोष, ख में है दूर दृष्टि दोष, ग में है जरा दृष्टि दोष, घ में है इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं।
निकट दृष्टि दोष।
तो क्या होना चाहिए बड़े?
निकट दृष्टि दोष।
निकट दृष्टि दोष होना चाहिए। कौन सा बीमारी होता है?
निकट
निकट दृष्टि दोष हो जाता है। कौन सा होता है?
निकट दृष्टि दोष।
निकट दृष्टि दोष की बीमारी हो जाता है।
दोष।
ठीक है, चलिए बिल्कुल सही उत्तर। एक प्रश्न है यहाँ पे निकल के आया है कि किस दृष्टि दोष में किसी वस्तु का प्रतिबिंब रेटिना के पीछे बनता है? किस दृष्टि दोष में ऐसा कौन सा दोष है जिसमें किसी वस्तु का प्रतिबिंब जो है रेटिना के पीछे बनता है? रेटिना के पीछे बनता है।
पीछे बढ़।
मान लीजिए ये रेटिना है, मान लीजिए ये रेटिना है, ठीक है, और, और ये इस पर जो मान लीजिए फोकस आया, ठीक है, तो इसका प्रतिबिंब जो है, ठीक है, रेटिना के पीछे बनता है। कहाँ? कौन ऐसे जैसे ऐसे ऐसे बनता है, यहाँ, यहाँ रेटिना के यहाँ पीछे हो गया, ठीक है। ये कौन सा दोष में ऐसा होता है? कौन है? निकट दृष्टि दोष, निकट दृष्टि दोष होगा कि दूर दृष्टि दोष होगा कि जरा दृष्टि दोष होगा या इनमें से कोई नहीं होगा?
दूर दृष्टि दोष।
तो क्या होगा बड़े?
दूर दृष्टि दोष होगा।
हाँ, इसमें होगा दूर दृष्टि दोष, इसमें दूर दृष्टि दोष होगा।
दूर दृष्टि दोष। दोष।
बिल्कुल सही उत्तर, बिल्कुल सही उत्तर है। आप बताइए निकट दृष्टि दोष का उपचार जो है किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? अभिसारी क में है, ख में है अपसारी, ग में है उत्तल और घ में है बाईफोकल लेंस।
अपसारी होगा।
क्या होगा?
अपसारी।
हम्म, अपसारी, अपसारी is a right answer, ये बिल्कुल सही उत्तर है।
अपसारी। हाँ।
ठीक है, बिल्कुल सही, वेरी गुड।
इसके बाद हम आगे बढ़ जाते हैं बड़ी बारह प्रश्न देखो, किस दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है? माने ऐसा कौन सा दोष को दूर करना है? अगर अगर जो मान लो ए, कोई ऐसा दोष हो गया, अब डॉक्टर तुमको जो है दृष्टि दोष को दूर करने, किसी दृष्टि दोष को दूर करने के लिए उत्तल लेंस का यूज होता है। डॉक्टर तुमको उत्तल लेंस लिख दे दिया तो तुमको तो पता होना चाहिए ना यही कि उत्तल लेंस जो है किस बीमारी में होता है, कौन सा दोष में होता है, ठीक है। तो इसका ऑप्शन है, ठीक है, इसका ऑप्शन है कौन होगा बताओ? क में है दृष्टि, क में है दीर्घ दृष्टि दोष, ख में है निकट दृष्टि दोष, ग में है जरा दृष्टि दोष और घ में है अबिंदुकता।
दीर्घ दृष्टि दोष दीर्घ दृष्टि दोष दीर्घ दृष्टि दोष
क्या होगा बुआरी? ल हम्म दीर्घ दृष्टि दोष, दीर्घ दृष्टि दोष is right answer, बिल्कुल सही। इसके बाद तेरह नंबर में चलेंगे, लिखा हुआ है जो नेत्र निकट स्थित वस्तु को स्पष्ट रूप से नहीं देख सकता उस नेत्र में होता है, क्या होता है? क में है जरा दृष्टि दोष, ख में है निकट दृष्टि दोष, ग में है दूर दृष्टि दोष और घ में है अम्बी अम्बिदुकता।
दूर दृष्टि दोष दूर दृष्टि
क्या? दूर दृष्टि दोष is a right answer. Right कौन क्या होगा?
दूरदृष्टि दोष दोष।
दूर दृष्टि दोष is a right answer, ठीक है, बिल्कुल सही, ये बिल्कुल सही होगा। चौदह की प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। दूरदृष्टि दोष वाली आंख साफ साफ देख सकती है, ठीक है, कौन चीज? दूर की वस्तुओं को, निकट की वस्तुओं को, घ ग में है केवल बड़ी वस्तुओं को, या घ में है केवल छोटी वस्तु को। जिसको दूरदृष्टि दोष का बीमारी हो जाता है तो वह साफ साफ किसको देख सकता है?
दूर की वस्तुओं को दूर की वस्तुओं को दूर की वस्तु दूर की वस्तु
हैं? बुआर हीरो, दूर दृष्टि माने दूर की वस्तुओं को देख सकता है, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही।
की वस्तु।
पंद्रह नंबर में चलते हैं, दूरदृष्टि दोष का उपचार। पंद्रह नंबर में देखिए, पंद्रह नंबर का प्रश्न है, दूरदृष्टि दोष का उपचार किस प्रकार के लेंस से किया जाता है? अभिसारी लेंस क में है, ख में है अपसारी लेंस, ग में है अवतल लेंस और घ में है बाईफोकल लेंस। क्या होगा बड़े?
अभिसारी
अभिसारी लेंस, चूंकि चूंकि उत्तल अभिसारी लेंस दूरदृष्टि दोष को, दूरदृष्टि दोष को अभी अभिसारी लेंस के द्वारा, यानी उत्तल लेंस को अभिसारी लेंस भी कहा जाता है, ठीक है ना। उत्तल लेंस अगर ऑप्शन में रहता तो यही हम मारते, ठीक है। दूरदृष्टि दोष को दूर करने के लिए कौन सा लेंस का यूज होता है? उत्तल लेंस या अभिसारी लेंस, ठीक है।
अभिसारी।
निकट दृष्टि दोष के लिए अवतल लेंस या अपसारी लेंस, ठीक। चलिए अच्छी बात है। सोलह में आ जाते हैं वही।
सोलह में स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग उपयोग होता है? सोलह में है स्पेक्ट्रम प्राप्त करने के लिए किसका उपयोग होता है? ए में है, क में है प्रिज्म, ख में है उत्तल दर्पण, ग में है अवतल लेंस और घ में है कांच की स्लैब।
प्रिज्म होगा।
तो क्या हो ये बाबा रे?
प्रिज्म।
प्रिज्म। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। This is your right answer, this is your right answer. क्या होना चाहिए? ये प्रिज्म जो है बिल्कुल सही है।
प्रिज्म।
ठीक है, सत्रह की ओर बढ़ते हैं। प्रश्न है सत्रह। सत्रह में देखिए, सत्रह का प्रश्न देखिए। अब प्रिज्म से होकर गुजरने के बाद श्वेत प्रकाश विभिन्न वर्णों माने रंग में विभक्त होता है, इस घटना को क्या कहा जाता है? जब प्रिज्म से कोई प्रकाश गुजरता है तो वह क्या होता है? सात रंग में डिवाइड हो जाता है। क्या रंग में?
सात विभाजित हो जाता है।
सात रंग में डिवाइड हो जाता है। तो वह प्रकाश का क्या है? प्रकाश का परावर्तन है कि अपवर्तन है कि वर्ण विक्षेपण है कि सीधी रेखा में चलना होता है?
वर्ण विक्षेपण है। वर्ण विक्षेपण।
तो क्या है?
वर्ण विक्षेपण।
प्रकाश का वर्ण विक्षेपण, ये आपका बिल्कुल बिल्कुल सही है।
विक्षेपण।
ठीक है, चलिए आगे बढ़ जाइए। अट्ठारह में प्रश्न देखिए, बहुत अच्छा प्रश्न है। एक प्रिज्म, एक प्रिज्म कितने सतहों से घिरा होता है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। छ, क में है छ, ख में है पाँच, ग में है चार और घ में है तीन। तो इसका उत्तर क्या होना चाहिए बाबू? अरे पाँच होना चाहिए।
पाँच।
पाँच आपका बिल्कुल सही है। क्या है आपका? पाँच जो है, आपका पाँच जो है बिल्कुल सही है। पाँच, ये पाँच जो है ना आपका सही है। ठीक, पाँच उत्तर सही है। ठीक, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। उन्नीस का प्रश्न, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है तो वह, तो जो वर्ण रंग सबसे कम विचलित होता है वह क्या कहलाता है? श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है, श्वेत प्रकाश जब एक प्रिज्म से होकर गुजरता है, देखिए जना मान लीजिए एक प्रिज्म है, अब यहाँ से एक श्वेत प्रकाश जो गुजरेगा तो ये सात रंग में डिवाइड होता था ना रे, ऐसे सात भाग में डिवाइड होता है। तो इन सात में जो है सबसे कम विचलित होने वाला जो है सात रंग जो है सबसे कम विचलित होने वाला जो है यही है श्वेत प्रकाश। श्वेत प्रकाश, ये श्वेत प्रकाश जो गया सात रंग में डिवाइड हुआ, तो यही पूछा जा रहा है कि सबसे कम विचलित होने वाला कौन सा रंग है। क में है लाल, ख में है पीला, ग में है बैंगनी और घ में है हरा। तो इसका उत्तर क्या होना चाहिए?
लाल। लाल होगा।
हम्म, लाल।
लाल होगा सर।
बिल्कुल सही, बिल्कुल बिल्कुल, this is your right answer.
सबसे कम विचलित होता है। इसीलिए जो है ना इस रंग का उपयोग जो है रेलवे ट्रैक में होता है, ताकि वह दूर से ही दिख जाता है। ज़्यादा विचलित हो जाएगा, ज़्यादा विचलित हो जाएगा तब तो ज़्यादा विचलित यदि हो जाए तो वो दिखवे नहीं करेगा, तो खतरा बढ़ जाएगा, है ना।
कुहासा में भी दिख जाता
और सबसे ज़्यादा विचलित होने वाला जो पद है, सबसे ज़्यादा जैसे ये प्रिज्म है, क्या है, क्या है ये प्रिज्म है, यहाँ से जो प्रकाश आया ये सात रंग में इसे डिवाइड हुआ, क्या रंग में, सात, सात, सात रंग में जो डिवाइड हुआ, तो ऊपर होता है लाल और नीचा होता है बैगनी।
सात
तो ये कम विचलित, ये रेड कम विचलित होता है और सबसे नीचे में जो बैगनी है सबसे ज़्यादा विचलित होता है।
होता है।
ठीक है, बहुत अच्छी बात है। इसका आंसर क्या होना चाहिए, इसका उत्तर क्या होना चाहिए, लाल, लाल का रंग, जिसको शॉर्टकट में वैजिनाह पिनाला के नाम से जानते हैं।
लाल लाल।
ठीक है, बीस का प्रश्न देखते हैं। बीस का प्रश्न देखते हैं, प्रकाश के किस वर्ण के लिए तरंग दैर्घ्य अधिकतम होता है? प्रकाश के किस वर्ण के लिए तरंग दैर्घ्य जो है अधिकतम होता है? क में है बैगनी, ख में है हरा, ग में है लाल और घ में है पीला।
हरा।
एक ही प्रश्न था, लाल होना चाहिए कि बिल्कुल ये सही उत्तर है आपका।
सर लाल होगा।
क्या होना चाहिए बड़े?
लाल।
लाल। तो this is your right answer, ये बीस हो गया। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं स्टूडेंट्स आप लोग का जो है सारा का सारा उत्तर सही हुआ होगा। अगर आप लोग का तैयारी अच्छा था इस चैप्टर में तो आगे फिर मिलेंगे नया चैप्टर के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। लेकिन हाँ, सब्सक्राइब कर ही दीजिए, ठीक है। सब्सक्राइब जो होता है इसको मत भूलिए, ठीक है। GREEN
तू की बुझ
EDUCATION OF कौन चीज, SSC, ठीक है, बाय डी के सर, ठीक है।
SSC प्रसाद।
अहूँ सब्सक्राइब कऽ दियौ आ चेलबो सबके सब्सक्राइब करवा दियौ, ठीक, ठीक है ना।
तऽ नहि होइ छलै तऽ कथी लए गलती सलती।